ये देखिए, ये मेरे पास एक पुरानी ओल्ड साड़ी पड़ी हुई थी जिसका मैं यूज़ नहीं करती हूँ। होती तो ये साड़ी नहीं है, लेकिन हम किसी कारणवश इन्हें नहीं पहन पाते हैं। तो देखिए, मैं इससे एक इतना अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बना के तैयार करूँगी। ये मैं डबल फोल्ड में लूँगी और आप इसमें एक मोटी चादर का कपड़ा ले सकते हैं जो आपके पुराने हों। अब इस तरीके से इसमें चारों तरफ़ से हम इस पर सिलाई लगाएँगे, वो लगा के हम आपको दिखाते हैं। मैंने इस पर चारों तरीके से सिलाई लगा ली है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था रेसेस वाला वो मैंने कट कर दिया है। अब इसको मैं इस तरीके से फोर फोल्ड करूँगी। ये मैंने डबल किया है और एक फोल्ड इसे हम और लेंगे इस तरीके से। देखिए, फोर फोल्ड लेने के बाद सबसे पहले हम नीचे बेस पे आएँगे। यहाँ से हम दो से ढाई इंच का एक बॉक्स बनाएँगे। अगर आपकी लेंथ कम है तो आप दो इंच का, और अगर आपका लेंथ कपड़े की ज़्यादा है तो आप ढाई इंच की लेंथ के साथ इसमें एक बॉक्स तैयार कीजिए। और ऊपर से भी हम इसमें बीच में ढाई से दो इंच का एक बॉक्स तैयार करेंगे इस तरीके से। और इसे एक इंच यहाँ पर गैप करते हुए इस तरीके से ढाई इंच फिर कॉर्नर में नीचे को नाप लेते हुए इस तरीके से हम इन्हें सेप देंगे। देखिए, बीच वाले बॉक्स में इस तरीके से हमने सेप दी है और एक इंच वाले बॉक्स में हम इसको इस तरीके से यहाँ से और इसी मेजर में हम इसे करेंगे कट। अब कट करने के लिए देखिए आपको बड़ी कैंची लेनी पड़ेगी क्योंकि हमने कपड़ा फोर फोल्ड में फोल्ड किया है। तो देखिए इस तरीके से मैंने नीचे वाली बॉक्स वाली कटिंग कर ली है जिससे हमारा बेस तैयार होगा। और अब हम करेंगे ऊपर वाली कटिंग, ठीक वही हमारी चौक के मेजर पे हमने कटिंग करनी है। अब जब हमारी कंप्लीट हो जाए तो देखिए इस तरीके से मैं इसे अब खोल के आपको दिखाती हूँ कि इसकी कटिंग किस तरीके से हुई है। अब इसके हम दो फीते तैयार करेंगे, हैंडल जिन्हें कहते हैं, और हैंडल मैंने इस तरीके से बना लिए हैं। और इसको हम इस तरीके से फैलाएँगे कपड़े को और इस तरीके से हम इस पे अपने हैंडलों को लगाएँगे। तो आप भी अपने हैंडलों को इस तरीके से लगाइए और मजबूती के संग हम इन्हें सिल लेंगे। अब जब हमारे हैंडल लग करके हो जाएँगे तैयार तो देखिए हमने क्या करना है, जो हमारा फिर हम दो टुकड़े और लेंगे जिससे हम ऊपर के रफ ऐसे बंद कर सकें। और किस तरीके से बंद करने हैं देखिए, साड़ी का कपड़ा पतला होता है इसलिए मैं डबल पे इसको ले रही हूँ। तो इसे मैं किस तरीके से इसमें फिट करके करूँगी वो आपको मैं दिखाती हूँ। आप इस तरीके से उल्टी साइड पे इसको रखिए और दो लेयर में कपड़े को बिछा दीजिए और ऊपर से इसी डिज़ाइन में हमने इस पर सिलाई कर लेनी है। जब हमारी सिलाई कंप्लीट हो जाए तो हम एक्स्ट्रा कपड़े को, जो बीच का कपड़ा है, उसे कर लेंगे कट। और कट करने के बाद जो किनारों से हम लगा देंगे इसमें अपने नोचेस छोटे-छोटे, जिससे हमें कपड़ा टर्न करने में आसानी हो।
अब हमने कट लगा लिए हैं, कपड़े को हम करेंगे टर्न और जो भी इसके कॉर्नर्स हैं उन्हें पूरा इस तरीके से निकाल लेंगे और निकालने के बाद इस पर एक टॉप स्टिच लगाएँगे ऊपर से मजबूती के लिए भी और फिनिशिंग के लिए भी। अब देखिए मैंने ये लगा ली है, सेम इसी प्रोसेस को हमने दूसरी तरफ़ भी फॉलो करना है। अब दोनों तरफ़ मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। देखिए कपड़े को थोड़ा सा मोड़ते हुए इसे हम यहाँ से सिल लेंगे, एक सिलाई रख लेंगे जिससे हमारा कपड़ा इधर उधर ना हो। अब हम इसके किनारे और के दोनों किनारों पर सिलाई लगाएँगे। किनारों में सिलाई लगाने के बाद इसके रफ ऐसे बंद करने के लिए इस तरीके से कपड़े को लगा करके आप कोई भी कपड़ा लगा सकते हैं, मैच का नहीं है तो आप कोई भी अनमैच भी कपड़ा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से बॉटम वाले हिस्से को भी हम सिलेंगे और सिलने के बाद देखिए इसे भी हम रफ ऐसे को बंद करेंगे इसके कॉटन के कपड़ा लगा करके। अब ये देखिए मैंने ये लगा करके कर लिया है कंप्लीट और कंप्लीट करने के बाद देखिए इस तरीके से हम इसे करेंगे सुल्टा और सुल्टा करने के बाद देखिए एक इतना सुंदर सा कैरी बैग बनके हमारा तैयार हो गया है और आप बता नहीं सकते हैं कि ये घर पर ही बना रखा है। आप चाहें तो इस पर चैन भी लगा सकते हैं या वेलक्रो लगा करके भी इसे यूज कर सकते हैं। मैं इसे इसीलिए मैंने इसमें नहीं लगाया है, वो आपकी मर्ज़ी है, आप लगाना चाहें या ना। आप इसमें लंच बॉक्स भी ले जा सकते हैं और अपने छोटे मोटे ग्रॉसरी के सामान भी शॉपिंग करने के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं। और आपको मेरे ये पर्स का आइडिया कैसा लगा आप ज़रूर बताइए कि साड़ी से इतना सुंदर पर्स हम बना सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब।